जेन्यू एक बार फिर सुर्ख्यों में हैं जेन्यू में अनस्यू आई के कारेकरताओं ने विजय दश्मी के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मूदी को रावन दिखाते हुए उनका पुतला फूका है अनिल मीडा नाम के एक शक्स ने पुतला देहन का वीडियो सोचल मीडिया पर पोस्ट किया है जिसकी सामने आने के बाद विवाद बढ़ गया है अनिल मीना खुद को NSUI का गारेकरदा बता रहा है वहीं इस घटना के सामने आते ही JNU के VC ने मामले की जाँच के आदेश दे दिये हैं JNU में फूके गए मोधी के पुतले में दस सर बनाये गए हैं जिसमें अविच शाह बाबाराम देव आसाराम के मुखोटे भी शामिल है वहीं NSUI का कहना है कि हम प्रधान मंत्री का अपमान नहीं कर रहे हैं हमने मोधी जी का पुतला जलाया है नाकी रावन का पुतला इसलिए जलाया है क्योंकि उन्होंने जो वादे किये थे वह पूरे नहीं किये छूट पर छूट बोला हमारा विरोध इसी बात को लेकर है कि हम चाहते हैं कि जनता को बेवकूफ नहीं बनाया जाए जब तक वो अपने वादे पूरे नहीं करेंगे हमारा विरोध जारी रहेगा तो जन्यू में पीम मोदी के अपमान को लेकर विवाद बढ़ गया है प्रशासर ने मामने की चांच के आदेश दे दिये हैं वहीं बीजेपी एनस्यूआई के खिलाफ केस दर्च कराने पर अड़ी है देख्थे रहेंगे टीवी लाइव